हाँ जी, इवनिंग। तो अब लास्ट MTP series 2 अक्टूबर 2024 में आया था। अ, एक तो यार यील्ड कर्व पे क्वेश्चन था, बच्चों की हालत ख़राब है, अक्सर वो छोड़कर जाते यील्ड कर्व, टर्म स्ट्रक्चर भैया करना है। और अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। अगर मैं कहूँ यील्ड कर्व पे है, सीडीएस पे क्वेश्चन है, आओ सीडीएस। इसके अलावा सीडीएस के अलावा मैं आपसे बोल रहा हूँ एक वैल्यूएशन है, first Chicago method startup finance का, बहुत सारी चीज़ें, अच्छा पेपर बनाया, नया बहुत सारा डाला है। पहले केस सिनेरियो 1 करवाना पड़ेगा, सीडीएस पे क्वेश्चन है, पर सीरियसली बताऊँ एक थियरी है, अ, क-, मैंने कहाँ डाला है डेरिवेटिव की थियरी, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ फुल वीडियो डेरिवेटिव की थियरी, क्योंकि एक साल पहले का। सीरियसली अगर उसको कर लोगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये क्वेश्चन ना, 100% थियरी क्वेश्चन डाल रखा है। और पढ़े क्या, Suppose you are a risk manager of a financial institution and your company has a loan a significant amount of rupees 500 crore रुपया company X limited for a period of 3 years. ये हो आप और आपने किसी कंपनी को लोन दिया है। वाह, पहली बार ऐसा हुआ। ओके सर, हमने लोन दिया है, आपने लोन दिया है इस कंपनी को, और कितना, 500 रुपए, कितने साल के लिए, 3 साल के। और किस पे sir, marginal cost lending rate MCLR, मैंने बहुत कुछ बताया था, ये आईआरआरएम में डिस्कस किया था, वह खैर इससे हमको फर्क नहीं। तो marginal cost lending rate plus 200, जैसे लाइबोर होता था वैसे, मतलब एक बेस रेट है प्लस 200 बेसिस पॉइंट, इस पे हमने लोन दिया है, कितने साल के लिए, 3। प्रॉब्लम क्या आती है, प्रॉब्लम ये आती है कि बाई चांस ये डिफॉल्ट कर दे, by chance X limited default कर दे, अब क्या सर, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस नहीं, आप थ्योरी पढ़ लेना। हमने कहा क्यों ना हम किसी कंपनी कोई हमको गारंटी दे दे, हमने किसी कंपनी से खरीद लिया, और क्या खरीदा, सीडीएस। मैंने बहुत अच्छे से सीडीएस समझा रखा है डिस्क्रिप्शन में, जो यूट्यूब में एक साल पहले डला हुआ था उसका लिंक प्लीज वो तो सीडीएस खरीद लिया। तो you are concern about X limited ability to pay, ये भाई साहब पे करेगा कि नहीं करेगा, इसलिए हमने दूसरे किसी से सीडीएस खरीद लिया, और सीडीएस खरीदने का उद्देश्य है खुद को प्रोटेक्ट करना है। सीडीएस मतलब क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप। ओके, और कितने करोड़ का हमने 500 करोड़ का सीडीएस खरीदा होगा, तो बदले में हमको कुछ देना पड़ेगा प्रीमियम। और सर इसका सेटलमेंट कैसे हो सकता है, दो तरह से सेटलमेंट हो सकता है।
मान लो सामने वाली कंपनी 500 करोड़ में से देखने से लग रहा है यार 200 करोड़ डुबा लिया, 200 करोड़ रुपए डुबा लिया, तो मेरे पास जो बॉन्ड पेपर है, बॉन्ड बोलूं, देखो दो तरीके हैं, एक तो फिजिकल सेटलमेंट, एक ये है कि मैं पूरा 500 करोड़ के बॉन्ड्स इसको दे दूँगा मेरे पास जो भी, और इससे 500 करोड़ रुपए ले। सीधी सी बात है, मेरे बॉन्ड्स की वैल्यू, वैसे यहाँ इन्वेस्टमेंट किया तो मुझे मिलना कितना चाहिए, 500 करोड़, इन्होंने डुबा लिया, कितना डुबा लिया, 200 करोड़, तो यार इन पेपर्स तो पे तो मुझे 300 करोड़ रुपए मिलेगा। तो एक ये है कि फिजिकल मैं इनको दे दूँगा और बदले में 500 करोड़ ले लूँगा, दैट्स इट, भाई मेरी वैल्यू मुझको मिल गई, ठीक है सर। दूसरा होता कैश सेटलमेंट। कैश सेटलमेंट में मुझे ये वाला डिफरेंस दे देगा, थ्योरी पढ़ो उसमें डिटेल में डिस्कस, डिफरेंस मिल जाएगा, तो बोलते हैं कैश सेटलमेंट। तो यही है credit default. ABC limited bank for same notional amount premium. Notional amount क्यों लिखा जाता है? क्योंकि स्पेकुलेशन भी कर सकते हैं। मान लो मैंने इसको इन्वेस्टमेंट नहीं किया, नोशनल अमाउंट लिखने का उद्देश्य क्या है? क्योंकि मैं इससे स्पेकुलेशन भी, सट्टा भी तो खेल सकता हूं। मैंने भले ही इसको लोन नहीं दिया, भले ही मैंने इसको लोन नहीं दिया, इन्वेस्टमेंट नहीं किया, पर मैं इस बैंक से या जिससे भी मैं सीडीएस खरीद रहा हूं उससे बोल रहा हूं आपको बेचने से मतलब है सीडीएस, मैं शर्त लगा रहा हूं कि ये एक्स लिमिटेड 500 करोड़ रुपया डुबा लेगा, लग गई शर्त, बदले में मैं प्रीमियम देने को तैयार हूं। बात समझ में आ रही है ना? मेरे बॉन्ड की वैल्यू कम हो जाएगी, स्पेकुलेशन भी किया जा सकता है। तो डिटेल में समझना है डिस्क्रिप्शन में जाइए, ठीक है, यहां तो अभी नहीं करवा सकता। एटलीस्ट जो मुझसे पढ़ा हुआ है ना उसको ये ना लगे कि सर ये क्यों टाइम खराब कर रहे हो, आप तो ऑलरेडी पढ़ा चुके हो, इसी वजह से, बाकी और कोई नहीं। प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? 1% पर ईयर, 1% पर ईयर मतलब थ्रू कैश, और बोला भी है कि बदले में क्या होगा, कैश सेटलमेंट होगा। 1% एक साल का तो 3 साल का 500 का 3% 15 करोड़ रुपए मुझे प्रीमियम देना पड़ेगा। On the respective reset date for the same period actual MCLR ये हो गया, बता दिया, मतलब इतना लोन पे हमको इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है, क्या फर्क पड़ता है। Based on the above case scenario answer the following. पहला, primary purpose of credit CDS का प्राइमरी पर्पस प्रोटेक्ट करना है खुद को, सबसे मेन उद्देश्य है, ठीक है, बाकी सब बेकार की बात है, बॉन्ड का भी इंक्रीज, खुद को प्रोटेक्ट कर। Which of the following statement is true? CDS contract can not be used, can be used, ये ट्रू नहीं है, इसको यूज कर सकते हैं। CDS contract govern by, governed by government regulations.
CDS contract और प्राइवेट एग्रीमेंट बिटवीन, ये भी ट्रू है भाई, प्राइवेट ही तो एग्रीमेंट है यार। सीडीएस कॉन्ट्रैक्ट सारी रिस्क एलिमिनेट नहीं, ये भी which CDS contract eliminate all risk, नहीं ये ट्रू नहीं है, ऑल रिस्क थोड़ी ना खत्म होगा। तो प्राइवेट एग्रीमेंट ये सही, गवर्नमेंट नहीं, आंसर सी आना चाहिए। ट्रू तो यही दिख रहा है, स्पेकुलेशन कर सकते हो, गवर्नमेंट रेगुलेशन नहीं चलता इस पे, ठीक, आंसर सी आना चाहिए, देख लेना सर, आप ही देख के बताओ ना यार, हम क्वेश्चन नंबर टू का आंसर सी। सर फिर भी यार समझाओ ना, सम-, समझना, थियोरी जाके देखो description. Which organiser publish the sir international swap and derivative, ISDA मैंने लिखवा रखा है, आईएसडीए जो, अ, चार्ट बना रखा ना उसमें आईएसडीए के विषय में कि यार इनके हिसाब से, गवर्नमेंट के हिसाब से नहीं, इनके हिसाब से रेगुलेट हो। अगर कोई डिफॉल्ट नहीं होता तो टोटल प्रीमियम कितना जाएगा, 500 का 3% 15 करोड़। सपोज लेंडर ने डिफॉल्ट कर दिया after payment of interest up to 2 years, ठीक है, इंटरेस्ट का पेमेंट भी हो चुका पर डिफॉल्ट हो गया, और 75% जो है वो लोन का, बॉन्ड का वैल्यू 75% है, मतलब मेरा 25% का लॉस है, तो मुझे 25% का कैश सेटलमेंट हो जाएगा। तो 500 का 25%, 500 का 25% कितना होता है सर, 500 का 25%, 125 करोड़ रुपए मुझे मिल जाएगा। अगर फिजिकल सेटलमेंट होता तो मैं बॉन्ड्स दे देता, मुझे पूरा 500 करोड़। मैं अभी 125 इधर से लूँगा और 375 तो एक्स वाला तो देने को तैयार, बस खत्म। वाह, सीडीएस का क्या थियोरी क्वेश्चन था यार, ये थियोरी था, थियोरी कुछ नहीं था इसको, ठीक है, बस डरने वाली बात है। ओहो सीडीएस आ गया, सीडीएस आ गया, सीडीएस का कुछ कोई क्वेश्चन वोश्चन नहीं है, ऐसा बकवास बात है। थियोरी पढ़ते, जिन्होंने थियोरी पढ़ा हुआ, कसम से एक साल पहले का वीडियो पढ़ लो, और ये क्वेश्चन आपको ऐसा लगेगा यार क्या क्वेश्चन। सेंसिटिविटी एनालिसिस मैं नहीं करवा रहा हूँ, मैंने सोचा था कि शॉर्टकट से करवाऊं, पर आपको वीडियो में मैंने शॉर्टकट करवा रखा है। कैपिटल बजटिंग का भी वीडियो, पूरे कैपिटल बजटिंग चैप्टर का वीडियो डाला, उसमें देखो मैंने यही वाला क्वेश्चन बिल्कुल शॉर्टकट से करवा रखा है। इस मैटर पे मैं बात ही ना। हाँ भाई साहब, ये आ गया टर्म स्ट्रक्चर या यील्ड कर्व का क्वेश्चन। इसके लिए बच्चों ने परेशान कर दिया, हालाँकि सिंपल है। और सर नया कुछ है कि पहले का ही है, इसमें नया ये कोई अमेंडमेंट वाला क्वेश्चन एक बार पढ़े बिना टाइम खराब करे, क्योंकि आपका एक एक मिनट कीमती है। You, you are an investment analyst working in a financial advisory firm. You have been asked to analyze the bond market yield curve. Assist your client in making investment decision. The yield curve represents the relationship between the interest yield and time to maturity.
For debt security, usually government bond. Simply assume the following yield data for government bonds for various maturity. Simple सी बात है, आपको दिख रहा है एक साल के लिए अगर आप पैसा लगा रहे हो तो कितना परसेंट, थ्री परसेंट। एक बार पढ़ो इसको, तो ध्यान से देखोगे तो यील्ड कर्व टेबल देखो। अब मैं कुछ समझाऊँगा, हालाँकि ये चैप्टर के साथ डिस्कशन हो चुका है। जनरली यार इकोनॉमी अच्छी कब मानी जाती है, अगर मैं एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट करता हूँ तो मुझे बैंक देती है तीन परसेंट पर एनम, और अगर मैं कहता हूँ कि मैं दो साल के लिए इन्वेस्टमेंट करता हूँ ज़्यादा समय के लिए, तो बोले बैंक खुश हो जाती है, बोलते ठीक है भैया अगर ज़्यादा समय के लिए कर रहे हो, एफडी भी सुना है ना यार, फिक्स्ड डिपॉजिट कम समय के लिए इतना परसेंट, पर थोड़े ज़्यादा समय के लिए तो ज़्यादा परसेंटेज। तो वही अभी रफली समझा रहा हूँ, अब बहुत ड्यूब के नहीं समझा सकता इसमें। तो बोले ज़्यादा समय के लिए चार परसेंट और ज़्यादा समय के लिए पाँच परसेंट। नॉर्मल यील्ड कर्व ऐसा ही होता है कि यार अगर आप जितने ज़्यादा समय के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे उतना ज़्यादा रिटर्न मिलेगा आपको, उतना ज़्यादा परसेंटेज कमाओगे, ज़्यादा पीरियड मतलब ज़्यादा रिटर्न, नॉर्मल ऐसे ही होता है। कभी कभी इन्वर्टेड यील्ड कर्व होता है, मैंने पढ़ाया हूँ ये शब्द याद रखना, ये इन्वर्टेड यील्ड कर्व। उसमें क्या होता है, कम समय के लिए तीन परसेंट और अगर मैं दो साल के लिए जमा करूँ तो हो सकता है कि यहाँ टू पॉइंट फाइव परसेंट आ जाए पर एनम। वाह सर ऐसे कैसे, पहले साल एक ही साल के लिए जमा कर रहा हूँ तो थ्री परसेंट, पर दो साल के लिए जमा कर रहा हूँ तो two point five percent per annum. तो इसकी वजह, इसकी वजह ये हो सकती है कि फ्यूचर में हो सकता है कि रेसेशन हो, फ्यूचर में हो सकता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट सभी जगह कम होने वाले हो, और आज प्रॉमिस किया जा रहा है कि सेकेंड ईयर में भी आपको ढाई परसेंट मिलेगा, जबकि रेट इससे भी कम होने वाले हैं। हो सकता है इट मीन्स फ्यूचर में, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड यील्ड कर्व। बहुत ज़्यादा डिस्कस ये था नॉर्मल, और अगर अपोजिट होता तो होता इन्वर्टेड। तो main characteristic of a normal, normal yield curve में क्या होता है बताओ। Short term yield are higher than long term, short term yield कम समय के लिए ज़्यादा नहीं, short term yield are lower, answer आएगा बी। शॉर्ट टर्म वाला कम इंटरेस्ट, लॉन्ग टर्म वाला ज़्यादा interest. Based on the revised yield data, what is the yield spread? Spread मतलब परसेंटेज, टेन ईयर बॉन्ड्स में कितना और वन ईयर बॉन्ड्स में कितना। तो वन ईयर बॉन्ड में यील्ड कितना दिख रहा है सर, तीन परसेंट, और टेन ईयर में कितना दिख रहा है सर, सात परसेंट, तो डिफरेंस कितना, चार परसेंट। चार परसेंट का स्प्रेड आएगा। तो inverted yield curve typically indicate economic growth, economic uncertainty, upcoming recession. आने वाले दिनों में हो सकता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट।
If an investor is looking to invest for two years, हाँ ये वाला पॉइंट अच्छा है क्योंकि इस पे हमारे मॉड्यूल में क्वेश्चन है भी हमारी बुक में। देखा, if an investor is looking for invest, ऐसा मैं बनाया करता था आईआरआरएम में, फॉरवर्ड रेट निकालना था। If an investor is looking to invest for two years starting from three years, ये तीन साल है और यहाँ से इन्वेस्ट कितना करना चाहते हो, दो साल के लिए, मतलब टोटल मिलाकर यहाँ से कितना, पाँच साल। तो आपको फॉरवर्ड रेट निकालना है। फॉरवर्ड रेट सुनना ध्यान से, उसका ये कहना एक इन्वेस्टर जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं कितने साल के लिए, दो साल के लिए, तो मैंने यहाँ लिखा दो साल। सर ये करवाया है कि बहुत अच्छे से करवाया हूँ भाई, लंबी क्लासेस गई हैं इसके लिए, आप भी जानते हो, रेशो फोल्डर में डाला होगा। तो सर दो साल के लिए आप आ, क्या कर रहे हो, इन्वेस्ट। मैं कह रहा हूँ कि यार मुझे रेट चाहिए यहाँ से यहाँ तक का, तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि यार ये वाला रेट निकालना है, तो यहाँ से पाँच साल का रेट क्या है और यहाँ से यहाँ का रेट क्या है, हम इक्विवेलेंट निकालते हैं। पाँच साल का फैक्टर, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, कुछ स्पेशल नहीं है। तो पाँच साल का यील्ड देखो कितना हुआ है, पाँच साल यील्ड, अब पाँच साल यील्ड सर छः परसेंट, तो यहाँ आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स पावर फाइव। और सर तीन साल का यील्ड भी देख लेते हैं, साल तीन तीन साल का पाँच परसेंट, ये हो गया one point zero five power three, this divided by this, तो ये वाला रेट आ जाएगा, पर ये दो साल का आएगा तो उसको पर एनम तो कर ही लेंगे। One point zero six into equal to दो तीन चार पाँच, तो sir one point three eight two two divided by one point zero five into equal to equal one point one five seven six, one point three three eight two two divided by one point one five seven six. तो सर ये आ गया one point one five six zero पर ये तो दो साल का है, माइनस वन इंटू हंड्रेड कर दे, fifteen point six zero percent, fifteen point six zero, fifteen point six zero divided by two कर दूंगा।
मैं था one point one five six. Sir ये भी तो कंपाउंडिंग होगा ना यार, it means आप वन प्लस पावर टू चाह रहे हो ना, सिंपल नहीं होगा यार कंपाउंडिंग होगा, वन प्लस आर पावर। अगर मैं कहूँ रफली, रफली ऐसे करते ना, मैं कह रहा हूँ one point zero six power five, ठीक है sir, is equal to one point zero five power three और वन प्लस आर पावर टू, ये निकालने वाला हूँ मैं सर। ये डिवाइड होगा, डिवाइड होकर कितना आ रहा है sir, one point zero six into equal to दो तीन चार पाँच, तो सर ये आ गया one point three three eight two two divided by one point zero five into equal to दो तीन, तो ये आ गया one point one five seven six, तो one point three three eight two two divided by one point one five seven six. जो आया, जो आया उसको स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, तो one point zero seven five one, तो सेवन पॉइंट फाइव टू आंसर आएगा फोर्टीन का बी, ठीक है, okay. This is power rate ऐसे ही निकाला करते थे। अब फिफ्टीन भी वैसे ही उसने पूछा है, चलो वैसे ही करते हैं अभी जैसे कर रहे हैं। एक तो भाई if an investor is looking for, looking to invest for two years starting, मतलब सर यहाँ से पाँच साल, दो साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मतलब ये हो गया सात, zero to seven, zero to five, और हमें क्या ढूंढना है, हमें ये ढूंढना है one plus R power two, तो सात साल का यील्ड देख ले कि एक बार, सात का यील्ड तो six point four zero, one point zero six four, power क्या हो जाएगा सेवन, और ये कितना पाँच साल का यील्ड देख लें, पाँच साल, पाँच साल का सर सिक्स परसेंट, तो one point zero six power five, तो one point zero six four into equal दो तीन चार पाँच सात, सर ये आ गया one point five four eight, one point zero six, दो तीन चार पाँच, one point eight two, one point five four three eight divided by one point three two, जो भी है एक बार इसको सेवन पॉइंट फोर वन आंसर आएगा ए, सेवन पॉइंट फोर वन, ठीक है सर, ओके। तो यही थे multiple choice question. Yield curve का अच्छा क्वेश्चन आए, आना भी चाहिए, बच्चे छोड़ के जाते हैं इसको।
सर अठारह मिनट इसमें आपने बर्बाद कर दिया। तो मेरा काम है डिस्क्रिप्शन में मैं सीडीएस वाला आपको डाल देता हूँ। सर यील्ड कर्व का भी डाल दो कि बस बहुत हो गया यार, ये तो पुराना है, सीडीएस वाला ना है तो सीडीएस वाला डाल दो। ओके, अब यार मालूम है आपको एक बात बता रहा हूँ, कहाँ गया एम टी मिल गया। MTP II में क्वेश्चन नंबर वन ए नया क्वेश्चन आया था और आना भी चाहिए था, इसी का वेट कर रहा हूँ। फर्स्ट शिकागो मेथड, और किसका वैल्यूएशन हो रहा है, स्टार्टअप का वैल्यूएशन हो रहा है और मैंने करवा रखा है, इसका वीडियो भी मैं डाल देता हूँ अगर आपको विश्वास नहीं होगा। ये क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन दिख रहा है आपसे यूँ बनना चाहिए अगर आपने थियोरी कर रखा है तो Business Valuation. उसमें साफ-साफ मैंने बताया फर्स्ट शिकागो मेथड में हम ये मानते हैं कि तीन अलग-अलग सिनारियो के हिसाब से अलग-अलग वैल्यू निकालते कि यार वर्स्ट सिनारियो क्यों करते, ये भी समझाया हूँ। और उसके बाद हालाँकि मैंने आपको बोला था डिस्ट्रेस, छोड़ो वो अब अंदर की बात नहीं कर रहा हूँ। फर्स्ट शिकागो मेथड में अलग-अलग सिनारियो, बेस्ट बेस, अलग-अलग सिनारियो के हिसाब से वैल्यू निकालोगे, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे और जो वैल्यू निकलेगी this is value of startup बोले। और, और भी बहुत कहानी स-, अ, सुनाया है वहाँ, तो प्लीज, और साथ में एग्जाम्पल भी करवाया। ABC startup has the following expected profit under different scenario, revenue expenses, revenue expenses, worst best best scenario. और रेवेन्यू में से एक्सपेंसेस माइनस करोगे तो प्रॉफिट आ जाएगा, first year, second year, third year, ठीक है। प्रोबेबिलिटी उससे बाद में मल्टीप्लाई कर देंगे। और सर इसमें डिस्काउंटिंग रेट, डिस्काउंटिंग रेट बीस परसेंट है और टैक्स है नहीं है, और मल्टी टर्मिनल वैल्यू के लिए मल्टीप्लाई किससे कर दोगे, टेन से, और फैक्टर दिया हुआ है, बस कुछ करना ही नहीं था इसमें। जैसे इस सिनारियो में आपने कैश फ्लो निकाला, आपने बीस परसेंट से डिस्काउंटिंग है, टर्मिनल वैल्यू बोला है इसका टेन टाइम्स, ये करवाया हूँ, करवाया हूँ टेन टाइम्स, मल्टीप्लाई किया, वैल्यू निकाला, तो ये वैल्यू ऑफ स्टार्टअप आया कौन से सिनारियो में बेस्ट, ऐसे किसमें निकालोगे बेस और वर्स्ट, और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल, नाम है फर्स्ट शिकागो मेथड, हालाँकि इसके पीछे लॉजिक बताया हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में प्लीज कभी वीडियो दे दोगे कि Business Valuation का दे दूँगा, पहले से डला हुआ है यूट्यूब में, और साफ साफ बताया हूँ फर्स्ट शिकागो मेथड, बेहतरीन, मजा आ रहा मुझे तो। It means आप Business Valuation में मैं वो जो एग्जाम्पल लिखवा के आपको थियरी समझा रहा हूँ उसको आप टाइम पास मत समझो यार, बस मैं आपसे बोल, कुछ भी पूछ सकता है। और सीरियसली जिसने फर्स्ट, जिसने थियरी अच्छे से कर रखा Business Valuation, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लो, उससे ये क्वेश्चन नहीं बनता तो बात गई, आराम से।
एक ये वाला क्वेश्चन है, हालांकि ये क्वेश्चन बहुत पुराने ज़माने का है, कई बार आया हुआ है, पर फिर भी थोड़ा घुमाकर कुछ नया पॉइंट डाल दिया, इसलिए ये भी डिस्कस कर। सर ये क्वेश्चन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर टू है, अगर आप एमटीपी में देखोगे टू है, F C F E approach बोलता था मैं, यहाँ पर शेयर लिखा रहता था, यहाँ टोटल में दिया है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आ, sir F C F E क्या कैसे निकाल, एफ सी एफ ई, ठीक है, अब ध्यान से, प्रॉफिट बिफोर टैक्स है कितना है आठ हजार, तो क्या इसमें टैक्स माइनस कर, प्रॉफिट ऑफ द कंपनी दे रखा बिफोर टैक्स, यस सर, और टैक्स का रेट कितना दिया हुआ है, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, तो जो आएगा वो क्या आएगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, आठ हजार का थर्टी नहीं, आठ हजार का सत्तर प्रतिशत, सर ये आ गया पाँच हजार चार सौ करोड़, पाँच हजार छः सौ करोड़, दिस इज प्रॉफिट आफ्टर। अब इसमें से हम माइनस करते थे F C F N, capital expenditure minus depreciation, और इसके अलावा क्या करते थे, minus change in working capital, और सिर्फ कौन सा पोर्शन, सिर्फ इक्विटी पोर्शन माइनस करना है, ये मैंने बात कर चुका। भाई मुझे इक्विटी प्रॉफिट किसका है सर, इक्विटी का है, तो मैं कह रहा हूं कि यार जो भी पैसे लगते हैं उसमें तो दोनों के पैसे लगते हैं, डेट और इक्विटी के, तो जितना भी लगने वाला है उसमें डेट जितना दे रहा है उसके बाद अगर कुछ और लग रहा है तो वो हम ये तो रेशियो बता देगा। हमको जो क्वेश्चन है उसमें रेशियो बताया कि डेट इक्विटी रेशियो इसमें है। इस क्वेश्चन में उसने कहा कि जितना पैसा लगने वाला उसमें डेट फंडिंग, डेट से फंडिंग इतनी होगी तो बचा वो इक्विटी से फंडिंग होगा, तो इक्विटी से हम पैसा नहीं बुलाएंगे, इसी में से माइनस कर देंगे। ये मैंने डिस्कस किया F C F E. Check करो कितने पैसों की जरूरत है। सर जरूरत है बीस हजार एक सौ चालीस, ठीक है, उसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे और change in working capital. Sir देख लेते कितने पैसों की, two zero one four zero plus one seven five five point six zero minus सत्रह हजार एक सौ। तो सर हमें पैसों की ज़रूरत है, नेट इन्वेस्टमेंट बोलते थे four seven nine five point six, उसमें डेट वाला कितना दे रहा है सर, डेट वाला दे रहा है two zero zero six two point one zero eight minus two zero six point one zero eight, तो बचा हुआ पैसा हम इक्विटी के प्रॉफिट से लेस कर देंगे, two seven three three point four nine two. तो अब बताओ माइनस पाँच हज़ार छः सौ, तो अब इक्विटी वालों के लिए बचा है two eight six six point five zero. ये किसका है, this is F C F E, और पर शेयर निकाल लेते हैं, डिवाइडेड बाय कितना है नंबर ऑफ शेयर्स, तो अस्सी।
तो डिवाइडेड बाय तीन सौ अस्सी, तो सर ये आ गया seven point five four three. आप इसको डी जीरो बोल सकते हैं, ई जीरो बोल सकते हैं, कोई फर्क। अब मुझे क्या निकालना, मुझे निकालना है सर पी जीरो। तो seven point five four three अभी कमा रहा है, ग्रोथ रेट दिया है क्या सर? ग्रोथ रेट है वन पॉइंट जीरो सेवन, के ई दिया है क्या सर? के ई निकाल सकते, आर एफ है मार्केट से, के ई निकाल लेते हैं भाई। तो three point one, three point one plus nine point five, sir K E आ गया पॉइंट वन टू सिक्स और ग्रोथ रेट है पॉइंट जीरो सेवन। उम्मीद करता हूँ सही है। पॉइंट वन पहले seven point five point one two six minus point zero seven, point zero seven क्या growth, seven point five four three in one point zero seven divided by M R C one forty four point one two four. मेरा आंसर आ रहा, मुझे नहीं मालूम क्या है अगर रोड कर यही सर पॉइंट नाइन एट वन है यही। अच्छा बीटा वन ले लिया था, बीटा पॉइंट वन है तो मेरा के ही गड़बड़ था, इसकी आंसर अलग आ गया। जल्दी जल्दी का काम शैतान का। तो थ्री पॉइंट मतलब मेरा point one plus nine point, yes sir K E है पॉइंट जीरो नाइन एट, अब करें point zero nine eight one point zero seven. आप भी जल्दबाजी मत करना क्योंकि आप मैं तो आपका टाइम को देखते हुए जल्दबाजी कर रहा हूँ। Two eighty seven point two two, two eighty seven point two नहीं आया, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन डाला है थोड़ा सा तो नई नया डाला, मजा आ गया। मैं तो टोटल में ही करवाया करता था ये, बस कुछ नहीं है, बस मैं कह रहा हूँ इक्विटी से फंडिंग जो होगी वो सिर्फ इक्विटी का फंडिंग यहाँ से माइनस करते हैं। और इस पे डेप्रिसिएशन पे आपने जमाने भर के क्वेश्चन पूछे थे, याद है ये वाला क्वेश्चन? बस और बस बहुत हो गया, खत्म करते काम भाई। जो जो भी करवा रहा हूँ प्लीज़ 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 एमसीक्यूज और यील्ड कर्व का क्वेश्चन और सीडीएस वाला क्वेश्चन और फर्स्ट शिकागो मेथड, सब डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक शेयर कर देता हूँ। कौन कौन सा चाहिए आपको? सीडीएस पे थोड़ा सा थ्योरी चाहिए होगा। और सर सही बात है सर, फर्स्ट शिकागो मेथड पूछा है, हो सकता है कितनी कितनी सारी मेथड्स है, एग्जाम्पल के साथ करवाया हूँ। एक घंटे का तो लेक्चर है ना यार, Business Valuation का, देख लो, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। Thank you, thank you.